Hello dear students, welcome to PVR study. तो बच्चों, जैसा कि आपको पता है, आपकी क्लास ये डेली शाम को सात बजे इस समय चल रही प्रेजेंट टाइम में। आज आप पढ़ेंगे exercise8.2 यानी प्रश्नावली 8.2 सवाल नंबर एक। बहुत ही ध्यान से समझना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन कहता है कि ए बी सी डी एक चतुर्भुज है। चतुर्भुज का मतलब होता है क्वाड्रेटरल है, ठीक है। इसमें इन जो साइड्स दी गई हैं उनका मीडियन दिया गया है, मतलब मध्य बिंदु दिया गया है, ठीक है। क्या दिया गया है? मिड पॉइंट, सॉरी मीडियन नहीं, मीडियन मतलब तो अलग हो गया, मिड पॉइंट दिया गया है। जिसमें कहता है कि पी क्यू आर और एस ये क्रमशः भुजा A D B C C D और डी ए के मध्य बिंदु हैं। यानी ये ए बी, ए बी का मध्य बिंदु पी, बी सी का मध्य बिंदु क्यू और सी डी यानी कि डी सी का मध्य बिंदु आर है और वहीं ए डी का मध्य बिंदु एस है। ये इसमें दिया गया है, क्वेश्चन में कहा भी गया है। आगे कह रहा है कि ए सी उसका एक विकर्ण है। विकर्ण मीन्स होता बच्चा डायगोनल है, ठीक है। ए सी क्या है? इस क्वाड्रेटरल का एक डायगोनल है। तो कह रहा दिखाइए, दिखाइए मीन्स प्रूव कीजिए, सिद्ध कीजिए एस आर पैरेलल ए सी। ये प्रूव करना है कि एस आर ये डॉटेड लाइन ए सी के पैरेलल है, समांतर है। और इतना ही नहीं, ये भी दिखाना है कि एस आर जो है वो इसके आधे के बराबर है ए सी के। देखो, अगर आपने ट्रायंगल पढ़ा होगा, अगर आपने ट्रायंगल पढ़ा होगा, ट्रायंगल का बेसिक कंसेप्ट परमीय वगैरह आपने सीखा होगा तो आपको पता होगा क्या है वो परमीय क्या है। ध्यान से सुन लीजिए ईमानदारी से, रूल है या परमीय कुछ भी मान लो ट्रायंगल का, ओ सॉरी क्वाड्रेटरल का। यदि किसी चतुर्भुज में, यदि किसी चतुर्भुज में, और अगर बात करें चतुर्भुज में क्या, सॉरी त्रिभुज में, ठीक है, यदि किसी त्रिभुज में, चतुर्भुज की बात नहीं हो रही, किसी चतुर त्रिभुज में आ, लेकिन यहाँ से आपको चीज़ें समझ में थोड़ा कम आएंगी, इसको यहाँ पे करो तो देखो, एक मिनट, एक मिनट भाई, आ, इनको अगर ऐसे बनाए हम, ये देखो तो ये कुछ ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे ना, आ, ये लो ऐसे करेंगे ना, और ये नीचे भी पूरा पूरा जाएगी, ये लो ये, और ये आपका हो जाएगा एस आर। ध्यान देना आपको क्या चीज़ मिल रहा है वो चीज़ समझना। हाँ बच्चा, ये देखो क्या एक ट्रायंगल है, आपने त्रिभुज के बारे में पढ़ा है, ये ट्रायंगल है जिसका नाम है ए डी सी, ठीक है। तो देखिए, यदि किसी त्रिभुज में, यदि किसी त्रिभुज में दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को कोई तीसरी भुजा जोड़ती है, देखो ये दो भुजा हैं ए डी और ये सी डी, इनका मध्य बिंदु है, इनका यस है, इनका आर है, तो ये दोनों के क्या है, मध्य बिंदु है, इनका मध्य बिंदु यस है, इनका क्या है, आर है। तो इसका रूल होता है कि यदि किसी त्रिभुज में दो भुजाओं के मध्य बिंदु को कोई तीसरी रेखा जोड़ती है तो वो रेखा जो उसकी एक रेखा बचती है, जैसे देखो इसका मध्य बिंदु ये है, इसका ये है, इन दोनों को जोड़ रही है, लेकिन ये रेखा सीधी सीधी बच रही ना, वो तीसरी रेखा क्या होती है, उसके समांतर होती है, और, और ये जोड़ने वाली रेखा उस तीसरी रेखा की आधी भी होती है। ये आपको दिख भी रहा होगा वैसे भी, है ना भैया, ये रूल होता है ट्रायंगल में, वैसे भी आपको दिख भी रहा है। तो इस चीज़ों को आप लिख लो तो ज़्यादा अच्छा से क्लियर हो पाएगा। चलो मैं लिख के दिखा देता हूँ ऊपर साइड में एक बार में, जो मैंने बताया इसको अच्छे से लिख लेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, समझ में ऐसे ज़्यादा अच्छा से आ जाएगा, ठीक है। तो ऊपर मैं लिख रहा हूँ, ध्यान दीजिए। देखिए अब ये आपको क्लियर हो गया होगा, है ना। ऊपर मैंने लिख दिया है कि फिर त्रिभुज में ऐसा रेखाखंड, रेखाखंड मतलब होता बच्चा लाइन सेगमेंट, ठीक है, कि फिर ट्रायंगल में ऐसा लाइन सेगमेंट दो, जो दो साइड को यानी कि भुजाओं के मिड पॉइंट को कनेक्ट करता है एक दूसरे से, वो तीसरी साइड के पैरेलल होगा यानी कि समांतर होगा, और उसका हाफ भी होगा, आधा भी होगा। ये रूल होता है ट्रायंगल का, या परिमेय होता है, जैसे भी समझ लो, इसका कंसेप्ट है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग हम कह सकते हैं, अतः अब इस रूल के अकॉर्डिंग हम कह सकते हैं, अतः S R parallel A C ये होगा, और, और S R equal one upon two A C, ठीक है। जो भी सिद्ध करना था वो चीज़ें मैंने पूरा लिख दिया, बस यही होगा। नीचे लिख दीजिए इति सिद्धम, अतः सिद्ध हुआ, हिंदी में लिख दो अतः सिद्ध हुआ। ये आपका पहला पार्ट इसमें का हो गया। इसमें और भी पार्ट है, सिर्फ फर्स्ट पार्ट ही नहीं है, तो बच्चा आप ध्यान दो, तो इसमें तीन पार्ट हैं टोटल। चलिए आगे देखते हैं, ध्यान से देखना, बिल्कुल कहीं नहीं जाना। हाँ आगे बढ़े, चलो। सेकंड पार्ट बहुत ही आसान है। सेकंड पार्ट कह रहा बच्चा इसमें कि पी क्यू एस आर के बराबर है। क्या करना है, इसको हमें प्रूव करना है कि जो पी क्यू है, पी क्यू कौन सा पता है आपको, ये पी क्यू ये एस आर के बराबर है, इसको प्रूव करना है। देखो बहुत ही आसान है, हमने अभी अभी लिया था ट्राइंगल ए डी सी में, अभी मैंने बगल में बनाया भी था। हाँ इसमें आपने देखा था एस आर जो है ए सी के पैरेलल था ना, तो इसमें आप लिखोगे, लिखो त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में भुजा, भुजा ए बी व बी सी का मध्य बिंदु क्रमशः, भुजाएं ए बी व ए बी व बी सी के मध्य बिंदु, मध्य बिंदु क्रमशः, क्रमशः मतलब जान रहे हो सीरियल से, हाँ कौन कौन है भाई, पी और क्यू है, है ना, कौन है, पी व क्यू है।
अभी अभी ऊपर मैंने कंडीशन बताया था, जब ऐसी स्थिति बनती है कि किसी भी ट्रायंगल में, जैसे अगर इसको मैं बना दूं ए बी सी तो आपको पता है कैसे बनेगा, ये कुल मिला के ऐसे ही बनेगा। इसे अगर आप ध्यान से देखो बच्चा तो ए बी सी आपका ऐसे ही बनेगा, ये ए सी हो जाएगा और ये आपका बी हो जाएगा और यहाँ का मध्य बिंदु ये पी ये क्यू हो जाएगा, है ना। कंडीशन वही बनी ना कि किसी भी ट्रायंगल में यदि कोई रेखाखंड दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को जोड़ता है तो वो तीसरी भुजा के बराबर होता है, बराबर होता है ना, बराबर होता है, समांतर होता है, समांतर होता है, सॉरी पैरेलल होता है ना। अरे दिख भी तो रहा है ना यार, ये देखो पैरेलल है दोनों। और क्या होता है, उस तीसरी भुजा का आधा होता है। तो इसके अकॉर्डिंग हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिख सकते हैं अतः ए सी पैरेलल पी क्यू या फिर पी की पैरेलल ए सी, चाहे जो भी लिख लो। हाँ, तो यहाँ पे लिख सकते हो पी क्यू पैरेलल ए सी। इतना ही नहीं, इसको आप ऐसे भी कर सकते हो P Q equal P Q equal half A C, ठीक है। ये हो जाएगा आपका इक्वेशन नंबर सेकंड। अभी पहले जो कंडीशन बनी थी वहाँ पे इक्वेशन नंबर फर्स्ट बना था, है ना, बना था ना बच्चा, बना था। तो equation number first and equation number second से अगर हम देखें, लिखो यहाँ पे नीचे लिख लो, समीकरण एक जो अभी ऊपर बना था वही था, समीकरण एक व दो से अगर हम करेंगे तो पी क्यू बराबर हो जाएगा किसके, एस आर के, ठीक है। हमें यही तो करना था सिद्ध ना, हो गया। अरे भाई समीकरण नंबर एक क्या बना था, अभी आपने देखा था आ, क्या था, यस आर बराबर हाफ ए सी था, वो इक्वेशन नंबर फर्स्ट था, नहीं लिखे हो तो उस पर फर्स्ट नंबर डाल दो, ठीक है। ये सेकंड है, इसमें अगर आप देखो तो आर एच एस दोनों में one upon two A C है, दोनों इक्वेशन में वही है था ना। तो भैया R H S R H S बराबर है तो तुम एल एच एस भी बराबर कर सकते हो, हो गया ना। ये आपका सेकंड पार्ट जो है प्रूव हो गया। चलो इसमें एक और पार्ट है, थर्ड वाला देख लो जल्दी से, फट से जल्दी करो भाई, नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, वीडियो को रोक करके, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, समझ में आएगा पूरा अगर आप समझोगे। ये दूसरा फिगर मैंने आपको समझने के लिए बनाया, इसको कोई बहुत ही बनाना जरूरी नहीं है। देखो बच्चा, इसमें थर्ड पार्ट जो है पी क्यू आर एस एक समांतर चतुर्भुज है, पैरेललोग्राम है, ये प्रूव करना है, ठीक है। थर्ड पार्ट में पी क्यू आर एस कहाँ है, ये पी, ओ सॉरी ये पी तो है नहीं, ये यहाँ है, पी क्यू आर एस एक पैरेललोग्राम है, इसको प्रूव करना है। इसको मैं आपको बता दूंगा, अगर आप लोग ज़्यादा संख्या में कमेंट करके बताओगे, वैसे कर लोगे, बहुत ईजी है, है ना। जैसे आपने क्वेश्चन फर्स्ट सेकंड देखा, उसके अकॉर्डिंग अगर आप थोड़ा सा माइंड लगाओगे तो कर ले जाओगे, करके बताना नहीं आएगा आप बताना कि पार्ट थर्ड भी बता दीजिए, मैं ज़रूर बता दूंगा अगले वीडियो में, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। हाँ, चलते चलते आपको एक बात बता दें कि अगर आप इस तरह की क्लास को बड़ी बड़ी देखना चाहते हैं, जैसे एक एक दिन में आपको पाँच पाँच क्वेश्चन हल करा दिए जाएँ, छः छः सात सात, तो आप हमारी प्रीमियम क्लास ज्वाइन करिए। वहाँ पर हम आपको एक एक घंटे की क्लास डेली उपलब्ध कराएंगे और आप जल्दी से जल्दी सब सीख जाएंगे।
चलिए एक बात ध्यान रहे कि प्रीमियम क्लास ज्वाइन करने के लिए आपको ये दिखाए गए नीचे दोनों व्हाट्सअप नंबर पे आपको ज्वाइन प्रीमियम लिख करके व्हाट्सअप करना है, ठीक है। ज्वाइन प्रीमियम नाइन्थ, ठीक है, ये लिख करके आप भेजोगे, लेकिन याद रहे इसमें आपको फीस जमा करना पड़ेगा, तो ये बात आपको ध्यान रखना चाहिए। आप ये मैसेज व्हाट्सएप पे तो करोगे लेकिन आपको इसमें फ़ीस जमा करना पड़ेगा, जिसमें वर्तमान जो शुल्क चल रहा है 2020 के दिसंबर में वो सात सौ रुपये होता है। पूरा आपको कंप्लीट मैथ मिलेगा पूरे साल के लिए, सिर्फ एक बार सात सौ रुपये पे करना है, ठीक है। तो फिर आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। अगर आप फ्री में पढ़ना चाहते हैं तो यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब करके रखिए PVR study, Facebook पे PVR study का पेज फॉलो करिए, इंस्टाग्राम, ट्विटर, Unacademy हर जगह फॉलो करिए, आप फ्री वाला पढ़ते रहिए। लेकिन अगर आप नंबर पर संपर्क करेंगे, प्रीमियम ज्वाइन करेंगे तो आपको फीस डिपॉजिट करना पड़ेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।